पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं GauravSrivastava। आप हमारे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम BaatApneDeshKi। यूं तो भारत बहुत बड़ा लोकतांत्रिक देश है और यहाँ पर चुनाव लगातार होते रहते हैं। हालांकि प्रयास किया जा रहा है वन नेशन वन इलेक्शन हो, पर अभी तक वो विचारधारा, वो व्यवस्था लागू नहीं हो पाई है। तो फिलहाल जो चुनाव है वो लगातार भारत में होते रहते हैं, चाहे लोकसभा के चुनाव की बात करें, चाहे राज्यसभा के चुनाव की बात करें, चाहे विधानसभा चुनाव की बात करें, चाहे प्रधान चुनावी की बात करें, चाहे नगर पंचायत चुनाव की बात करें और चाहे निकाय चुनाव की बात करें, यहाँ पर समय समय पर चुनाव होते रहते हैं। और चुनाव के साथ साथ जो राजनीतिक सरगर्मी है वो भी लगातार बढ़ती रहती है, क्योंकि जब चुनाव होते हैं तो आरोप प्रत्यारोप का दौर भी जारी रहता है, राजनीतिक रणनीति बनाई जाती है और साथ ही साथ तमाम उन मुद्दों को जनता के बीच लाया जाता है जिनसे जनता अब तक अनभिज्ञ है, अनजान है, और जनता को तमाम तरह के वादे बताए जाते हैं। मुफ्त के वादे भी हैं, काम के वादे भी हैं। क्या पहले हमने वादे किए, क्या पूरे किए, और आने वाले भविष्य में क्या हम करेंगे, ये वादे भी होते हैं। फिलहाल लोकतांत्रिक देश होने के नाते सबसे बड़ा लोकतंत्र है भारत का विश्व में, और उसके नाते यहाँ पर चुनाव प्रक्रिया लगातार चलती रहती है और सतत चलती रहती है। यहाँ पर हर साल किसी न किसी राज्य में, किसी न किसी निकाय में, किसी न किसी नगर पंचायतों में चुनाव होते रहते हैं। अभी हमने देखा हाल में चुनाव निपटे हैं उत्तर प्रदेश में, गोवा में, उत्तराखंड में, पंजाब में, पांच राज्यों में चुनाव हुए और चार राज्यों में सरकार भारतीय जनता पार्टी ने दोबारा बना ली। उत्तर प्रदेश में तो सैंतीस साल पुराना मिथक तोड़ दिया और दूसरे कार्यकाल की शुरुआत कर दी। जो आज हमारा मुद्दा है वो मुद्दा भी बहुत अहम है, क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं राज्यसभा चुनाव की। राज्यसभा जो कि उच्च सदन है, भारतीय संसद के दो सदन हैं, एक उच्च सदन एक निम्न सदन, जिसमें राज्यसभा उच्च सदन में आती है, जहां पर जो सीटें अधिकतम अधिकतम सीटें 250 हैं और उसमें 238 सीटें हैं वो जो अलग-अलग राज्यों के एमएलए हैं उनके माध्यम से, केंद्र शासित राज्यों के जो एमएलए हैं उनके माध्यम से होते हैं। और जो 12 सदस्य होते हैं उन 12 सदस्यों को रा, जो राष्ट्रपति है भारत के, जो प्रथम पुरुष है भारत के, वो साहित्य, कला, विज्ञान जैसे अलग-अलग क्षेत्रों से मनोनीत करते हैं, तो वो मनोनीत राज्यसभा सांसद कहलाते हैं। तो 238 प्लस 12 का यहाँ समीकरण है, पर अभी वर्तमान की अगर बात करें तो वर्तमान में केवल 245 है।
पांच नहीं है। और जिस तरह से हम देख रहे हैं कि राज्यसभा सांसद के लिए किस तरह से रणनीति चल रही है और अब चुनाव की घोषणा हो चुकी है और चुनाव की घोषणा के बाद राजनीतिक जो गहमा-गहमी है वो बढ़ चुकी है। मैंने आपको बताया कि संतावन सीटों पर चुनाव होना है पंद्रह राज्यों की, और महत्वपूर्ण बात यह है कि सबसे ज़्यादा सीटों पर चुनाव होना है उत्तर प्रदेश। भाई सबसे ज़्यादा सीटें हैं विधानसभा की, तो यहाँ चुनाव भी बड़ा होगा। और महत्वपूर्ण इसलिए है कि उत्तर प्रदेश के रास्ते ही केंद्र की सत्ता जाती है और ज़्यादा सीटें हैं तो निश्चित रूप से राज्यसभा में प्रमुखता भी है। तो यहाँ उत्तर प्रदेश की ग्यारह सीटों पर और अन्य राज्यों की सीटों पर चुनाव होना है, पंद्रह राज्यों की संतावन सीटों पर। अगर चुनाव की बात करें तो यहाँ पर चुनाव की घोषणा गुरुवार को ही निर्वाचन आयोग ने घोषणा की और कहा कि इकतीस मई तक आप लोग नामांकन करा लें और इकतीस मई तक नामांकन कराने के साथ साथ एक जो जून रहेगी उस पर नामांकन पत्र की जांच होगी। तीन जून तक आप अपना नामांकन वापस कर सकते हैं और दस जून पर यहाँ पर सुबह नौ बजे से शाम को चार बजे तक चुनाव होगा और शाम को पाँच बजे के बाद मतगणना होगी। यहाँ पर अप्रत्यक्ष रूप से चुनाव का फैसला होता है। जैसे कि लोकसभा और राज्यसभा अंतर है। लोकसभा में जो फैसला होता है वो फैसला आम जनता करती है, वो आम चुनाव कराते हैं और आम चुनाव के माध्यम से वहां पर प्रधानमंत्री चुना जाता है, देश का सबसे बड़ा नेता चुना जाता है जो सरकार चलाता है, और ये फैसला जनता करती है, लोग करते हैं, इसे लोकसभा कहा जाता है। और जो राज्यसभा है, चूंकि इसमें प्रमुखता राज्यों के जो विधायक है उनकी रहती है, केंद्र शासित प्रदेशों के विधायकों की रहती है, और यहाँ पर चुनाव अप्रत्यक्ष रूप से होता है। केवल चुनाव वही जनता के प्रतिनिधि करते हैं जो अलग अलग राज्यों में अलग अलग जिलों से चुनकर आते हैं, जिनको जनता चुनती है। तो यहाँ पर चुनाव हालांकि जनता का नहीं है, पर जो जनता के चुने हुए प्रतिनिधि हैं वही निर्णय लेते हैं कि राज्यसभा सांसद कौन बनाया जाए, और उसकी तैयारी भी होती है। और जिस तरह से हम बात कर रहे हैं कि पंद्रह राज्यों की संतावन सीट पर यहाँ चुनाव होना है, उसमें उत्तर प्रदेश की ग्यारह सीटों पर होना है, महाराष्ट्र की छह सीटों पर होना है, बिहार की पांच सीटों पर, राजस्थान, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की चार चार सीटों पर, मध्य प्रदेश की तीन सीटों पर, उड़ीसा की तीन सीटों पर, पंजाब की दो, हरियाणा की दो, तेलंगाना की दो, छत्तीसगढ़ की दो, और उत्तराखंड की एक सीट पर यहाँ पर चुनाव होना है। कुल मिलाकर संतावन सीटों पर यहाँ चुनाव होना है, जिसके लिए तैयारी चल रही है और साथ ही साथ राजनीतिक गहमा गहमी भी चल रही है। लोकसभा और राज्यसभा की सीटों में अंतर आया कि लोकसभा में अधिकतम सीटें वो पाँच सौ बावन होती हैं, वर्तमान में पाँच सौ तैंतालीस सीटें हैं और कार्यकाल में भी अंतर है। अगर राज्यसभा के कार्यकाल की हम बात करें तो यहाँ पर कार्यकाल छह साल का होता है, पर साथ ही साथ यहाँ पर एक तिहाई जो सदस्य होते हैं उसमें से सेवानिवृत्त भी होते रहते हैं और साथ ही साथ जो यहाँ पर न्यूनतम आयु सीमा है वो भी ज़्यादा है। यानी लोकसभा चुनाव में अगर आपको सांसद बनना है तो कम से कम आपकी आयु 25 साल होनी चाहिए, पर यहाँ पर आपकी आयु कम से कम 30 साल होना चाहिए। ये राज्यसभा सांसद के लिए निर्धारित मानकता है। और यहाँ पर फैसला मैंने आपको बताया, यहाँ पर फैसला एमएलए करते हैं जो कि अलग अलग राज्यों से चुन के आते हैं। और साथ ही साथ महत्वपूर्ण चुनाव इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि जब सरकार द्वारा, केंद्र सरकार द्वारा कोई भी बिल पास किया जाता है तो पहले वो लोकसभा में पास होता है। हालाँकि पहले बिल जो भी डाला जाता है वो लोकसभा में ही जाता है। लोकसभा में जब उसको सांसद पारित करते हैं उसके बाद वो बिल राज्यसभा में जाता है और राज्यसभा में पास होने के बाद ही उस बिल को राष्ट्रपति को भेजा जाता है और राष्ट्रपति के वहां पर अनुशंसा के बाद वो बिल लागू हो जाता है, वो कानून लागू हो जाता है। तो यहाँ पर राज्यसभा की उपयोगिता बहुत बड़ी है। अगर लोकसभा में बिल पास कर लिया, राज्यसभा पास नहीं हो तो भी आपका बिल पास नहीं होगा। पर यहाँ पर लोकसभा की व्यवस्था यह है कि जो भी वित्तीय विधेयक होता है, जो भी बजट होता है, वो लोकसभा में ही पास किया जाता है, वहीं पर आपको दिखाया जाता है और बजट पर चर्चा भी उसी माध्यम से होती है। हालाँकि चर्चा तो यहाँ पर होती रहती है और चर्चा भी बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि लोकतांत्रिक देश होने के नाते यहाँ चर्चा इतनी महत्वपूर्ण है। अगर चर्चा नहीं होगी तो फिर यहाँ पर जो एक समीक्षा है वो नहीं हो पाएंगी। मैंने आपको बताया उत्तर प्रदेश में महत्वपूर्ण चुनाव है और चुनाव में जिस तरह हम देख रहे हैं सरगर्मियां बनी हुई हैं। ग्यारह सीटों पर चुनाव होना है। सैंतीस सीट के हिसाब से एक राज्यसभा सांसद तय होता है और भारतीय जनता पार्टी के यहाँ पर दो सौ तिहत्तर विधायक हैं, जिसके तहत भारतीय जनता पार्टी के सात राज्यसभा सांसद आराम से बन सकते हैं। तो वहीं मुख्य विपक्ष के रूप में समाजवादी पार्टी की 125 सीटें हैं गठबंधन के साथ, और वहां पर तीन जो उनके विधायक राज्यसभा सांसद बन सकते हैं। और इसके बाद जो एक सीट बचती है वो बड़ी महत्वपूर्ण है। तो सात वहाँ चले गए और तीन वहाँ चले गए, दस सीट हो गई, पर एक सीट बचती है जो कि बहुत महत्वपूर्ण है और उसी में रस्साकसी का दौर जारी होने वाला है, क्योंकि सैंतीस सीटों के हिसाब से भारतीय जनता पार्टी की चौदह सीट बचती हैं, चौदह विधायक बचेंगे और समाजवादी पार्टी के ग्यारह बचेंगे। चौदह वहां पर है, ग्यारह वहां पर है और एक आखिरी सीट का फैसला होना है और इसी पे खींचतान का माहौल भी रहेगा। हालांकि आज भी बहुत गहमा गहमी रही, विधानसभा सत्र बड़ा गर्मजोशी के साथ शुरू हुआ, पर वहां पर जिस तरह से नोकझोंक हुई वो थोड़ी सी जरूर अचरज करने वाली रही, क्योंकि पूर्व मुख्यमंत्री और पूर्व उप मुख्यमंत्री के बीच में जिस तरह से यहाँ पर चर्चा हुई, नोकझोंक हुई, वो बड़ा आश्चर्य करने वाला रहा, क्योंकि पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने जिस तरह से तू तड़ाक की भाषा से बात की तो निश्चित रूप से यहाँ लगता है कि थोड़ा अपने आप पर काबू रखना चाहिए था, क्योंकि उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य लगातार अपनी बात को हंसने के साथ साथ बड़े ही नॉर्मल लिहाज से, सामान्य लिहाज से प्रदर्शित कर रहे थे, बात कर रहे थे। पर जिस तरह से अखिलेश यादव जो कि उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री हैं, सपा प्रमुख हैं, उन्होंने बात की और बात होते होते पिताजी तक पहुंच गई। जब उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि अगर आपने रोडें बनाई है, अगर आपने ये बनाया तो ये आपने सैफई की ज़मीन बेच के नहीं बनाया, तो अखिलेश यादव भी उग्र होते हुए बोले कि जो आप राशन बांट रहे हैं ये भी आप अपने पिताजी के पैसे से नहीं बांट रहे हैं। तो यहाँ पर माहौल गर्म हुआ। पर साथ ही साथ यहाँ पर दो बेहतर बात ये हुई कि यहाँ पर कांग्रेस के बहुत बड़े कद्दावर नेताओं में एक, जिनकी कांग्रेस की हर नीति में दखल रहती है और हमेशा चर्चा में रहते हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के बहुत अच्छे वकील भी हैं, जिसके दिग्गज वकीलों में उनका नाम है, सुप्रीम कोर्ट के नाम है कपिल सिब्बल, जो लगातार कांग्रेस के बहुत पुराने नेताओं में गिने जाते हैं। उन्होंने हाल में ही सोलह मई को कांग्रेस छोड़ दी थी और कांग्रेस छोड़ने के बाद वो लगातार चर्चा में थे कि अब कपिल सिब्बल क्या करेंगे। हालांकि कपिल सिब्बल चर्चा में इसलिए भी थे कि कपिल सिब्बल ने अभी हाल में ही आजम खां का केस लड़ा सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट में आजम खां का केस लड़ते हुए तमाम दलीलों और तमाम कयासों को खारिज करते हुए उन्होंने आजम खां को अंतरिम जमानत दिला दी और आजम खां भी इस बात पर बड़े खुश हुए। और जब कपिल सिब्बल के राज्यसभा सांसद में सपा समर्थन की बात सामने आई तो आजम खां का कहना था कि अगर कपिल सिब्बल राज्यसभा सांसद के रूप में जाते हैं तो निश्चित रूप से उनको खुशी होगी। हालांकि कपिल सिब्बल राज्यसभा पहली बार नहीं जा रहे, इससे पहले भी राज्यसभा सांसद कांग्रेस की तरफ रह चुके हैं, पर कांग्रेस छोड़ने के बाद यहाँ पर कपिल सिब्बल सपा के समर्थन, हालांकि उन्होंने पर्चा जो दाखिल किया वो निर्दलीय किया, पर उनका कहना था कि हम सपा के समर्थन से यहाँ पर राज्यसभा सांसद बनेंगे और सपा का हमको समर्थन मिला हुआ है। तो वहीं सपा ने दूसरे कैंडिडेट के रूप में जाबिर अली खान को वहाँ तरजीह दी, उन्होंने नामांकन किया है सपा की तरफ से। और जाबिर अली खान पश्चिम में समाजवादी पार्टी का बहुत बड़ा चेहरा है और साथ ही साथ बहुत सक्रिय नेता के रूप में रहे हैं। इससे पहले भी 2014 से 20 के बीच वो छः साल के लिए राज्यसभा सांसद रह चुके हैं समाजवादी पार्टी के तरफ से। तो जाबिर अली खान कोई पुराना नाम नहीं है और कोई नया नाम भी नहीं है, सक्रिय है इसलिए उनका नाम है और पहले सांसद रहे हैं इसलिए सब लोग उनको जानते हैं कि जाबिर अली खान कोई ऐसा नाम नहीं जिसको लोग ना जानते हो, सक्रिय नेता के रूप में और समाजवादी पार्टी के एक पश्चिम में बड़े चेहरे के रूप में जाने जाते हैं और उनको यहाँ पर सपा की तरफ से नामांकन कराया गया। अब बात तीसरी और चौथी सीट की बच रही थी कि तीसरी सीट तो निश्चित है, जीतना ही है क्योंकि उस हिसाब से आपके विधायक हैं, एक सौ पच्चीस का गठबंधन है आपका। पर एक संशय था कि अगर डिम्पल यादव की चर्चा चल रही थी, अगर डिम्पल यादव यहाँ पर आते हैं तो चौथा कैंडिडेट कौन उतारा जाएगा जिस पर रस्साकसी होगी चौदह ग्यारह सीटों के बीच में, चौदह भाजपा की और ग्यारह सपा की। तो यहाँ पर एक विषय ये भी है क्योंकि डिम्पल यादव पहले सांसद रह चुकी है, कन्नौज से लोकसभा सांसद रही हैं और अब माना जा रहा है कि उनको राज्यसभा सांसद बनाया जा सकता है तीसरी सीट के रूप में। फिर चौथा आदमी कौन होगा? और यहाँ कयास ये भी लगाए जा रहे थे कि आजमगढ़ के उपचुनाव में डिम्पल यादव को खड़ा किया जा सकता है। तो यहाँ पर कयास कई तरह के हैं। जयंत चौधरी के नाम पर चर्चा भी चल रही थी और साथ ही साथ तमाम बड़े नामों पर चर्चा चल रही है। अगर भाजपा की बात करूं तो शिव प्रताप शुक्ला पूर्व राज्यसभा सांसद, संजय सेठ और 2012 से 14 तक भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष के रूप में बड़ी जिम्मेदारी निभाने लक्ष्मीकांत वाजपेयी, जिनको अभी हाल में उत्तर प्रदेश चुनाव के दौरान स्क्रीनिंग और ज्वाइनिंग कमेटी का अध्यक्ष बनाया गया था, प्रमुख थे वो। और तमाम जो भाजपा में लोग आ रहे थे अलग अलग दलों से, वो उनके माध्यम से ही व्यवस्था की गई थी। उन्हीं का उन्हीं का प्रयास था, उन्हीं की काबिलियत थी, तो उनके नाम की भी चर्चा चल रही है। तो भाजपा में कौन कौन शामिल होता है, क्योंकि यहाँ पर जो राज्यसभा सांसदों की जो गणित है वो 2024 को लेकर बनाई गई है। मैंने आपको बताया कि बहुत महत्वपूर्ण चुनाव है और महत्वपूर्ण चुनाव इसलिए है क्योंकि इस चुनाव के माध्यम से राजनीतिक गणित भी लगाई जाएगी कि 2024 के चुनाव है और भारतीय जनता पार्टी लगातार प्रयास कर रही है कि ऐसे समीकरण बनाए जाएं जिससे सभी वर्गों को साधने का प्रयास किया जाए। यहाँ पर व्यक्ति विशेष किसी वर्ग की बात नहीं है, यहाँ सभी वर्गों को, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी का एक नारा रहता है सबका साथ सबका विकास, उसी नारे के तहत भारतीय जनता पार्टी का एक प्रयास रहता है कि उसी नारे को बेहतर करते हुए हम ऐसे लोगों को उतारें जो कि सभी वर्गों को रिप्रेजेंट करें, प्रतिनिधि हों, चाहे मुस्लिम वर्ग की बात करें, चाहे पिछड़े वर्ग की बात करें, चाहे ब्राह्मण वर्ग की बात करें, चाहे वैश्य वर्ग की बात करें, और साथ ही साथ तमाम ऐसे पुराने लोगों को जोड़ें जिनका आज के समय में महत्वपूर्ण योगदान, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने सैंतीस साल के मिथक को तोड़ते हुए यहाँ पर दोबारा सरकार बनाई थी। और जैसा हम देख रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में योगी सरकार का जो दूसरा कार्यकाल है बहुत बहुत सक्रिय है और बाकायदा सौ दिन का, छः महीने का, एक साल का रोड मैप के हिसाब से काम कर रहे हैं। और कहा जा रहा है कि 2022 का जो उन्होंने संकल्प पत्र जारी किया था चुनाव के पहले, मैनिफेस्टो बोलते हैं इसको, उसको 2024 के चुनाव के पहले हम पूरा कर लेंगे, यानी दो साल में हम पूरा कर लेंगे, उसका तीन साल हम एक्सटेंड करेंगे और काम करेंगे। अब संकल्प पत्र कहाँ तक पूरा होता है वो तो जनता बताएगी और सरकार ही बताएगी अपने माध्यम से, और जनता जानेगी तब उसको सुविधाएं मिलेंगी। हालांकि खींचतान का माहौल इसलिए है कि उत्तर प्रदेश में कल बजट भी पेश होने वाला है। कहा जा रहा है अब तक का उत्तर प्रदेश सरकार का सबसे बड़ा बजट होगा और योगी सरकार के दूसरे कार्यकाल का बजट होगा। इस बजट में क्या सुविधाएं मिलती हैं, जनता को क्या लाभ मिलता है, वो अलग विषय है। और जहां विपक्ष बजट को लेके अपनी रूपरेखा बनाए बैठा होगा कि किस तरह हमको सरकार को घेरना है, तो वही सरकार प्रयास करेगी किस तरह जनता के बीच में इस बजट को बेहतर दिखाया जाए और जनता का एक जो उम्मीद है उस पर पूरा उतरा जाए और जनता को राहत पहुंचाई जाए। किसान, शिक्षा, एजुकेशन, एमएसएमई सेक्टर, व्यवस्थाएं, योजनाएं, पेयजल, सिंचाई, कृषि जैसी बड़ी योजनाओं पर किस तरह काम होगा, पेंशन पर किस तरह काम होगा, शिक्षा व्यवस्था पर किस तरह काम होगा, स्वास्थ्य व्यवस्थाओं को किस तरह काम, क्योंकि लगातार हम देख रहे हैं कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं, वैश्विक महामारी कब तक जाएगी किसी को पता नहीं। जिस तरह से यूरोप, चीन में जो मामले बढ़ रहे हैं वो चिंता का सबब है। पर यहाँ पर स्वास्थ्य व्यवस्थाओं के लिए किस तरह का बजट आवंटित होता है ये फिलहाल कल बजट के माध्यम से सबको पता चलेगा। पर हम बात कर रहे थे यहाँ पर राज्यसभा सीटों के लिए, तो संतावन सीटों पर यहाँ पर चुनाव होना है और मैंने आपको ये बताया दस जून को यहाँ पर चुनाव होगा, सुबह नौ से शाम को चार बजे तक, पाँच बजे गणना होगी और पंद्रह राज्यों की संतावन सीटों पर चुनाव होना है। और इन सभी राज्यों की अगर बात करूं तो इन सभी राज्यों में जो भी मुख्यमंत्री हैं और जो नेतृत्व है उसका प्रयास ये रहेगा कि केंद्रीय नेतृत्व के साथ आपसी सामंजस्य बना के यहाँ पर ऐसे वर्ग उतारे जाए, ऐसे लोग उतारे जाए जो अलग अलग वर्ग को रिप्रेजेंट करें, क्योंकि ये चुनाव बहुत महत्वपूर्ण है, छः साल के लिए होता है, छः साल की इसकी ड्यूरेशन है। और साथ ही साथ अलग अलग वर्ग के लोग उतारेंगे तो 2024 के चुनाव में महत्वपूर्ण भूमिका भी इस चुनाव की रहेगी, क्योंकि यहाँ पर अगर 2024 की कठिन परीक्षा को पास करना है, चाहे राष्ट्रीय पार्टी की बात करें चाहे क्षेत्रीय दलों की बात करें, तो यहाँ पर आपको कुछ ऐसे फैसले लेने होंगे जिससे जनता को एक अच्छा मैसेज जाए, एक अच्छा संदेश जाए कि यहाँ पर सभी वर्गों के प्रतिनिधि की जरूरत है और सभी वर्गों के हम प्रतिनिधियों को उतारेंगे। तो मैंने आपको बताया कि किस तरह से राज्यसभा जो चुनाव होता है वो होता है। अभी संतावन सीटों पर चुनाव होने वाला है, पंद्रह राज्यों की सीटें हैं, जिनमें ग्यारह यूपी की हैं, छः महाराष्ट्र की हैं, पाँच बिहार की हैं, चार राजस्थान की हैं, चार कर्नाटक की हैं, चार आंध्र प्रदेश की है, छः तमिलनाडु की है, तीन एमपी की है, तीन उड़ीसा की है, दो पंजाब की है, हरियाणा की है, तेलंगाना की है, छत्तीसगढ़ की है और उत्तराखंड की एक है। तो यहाँ पर जो व्यवस्थाएं हैं वो लगातार चलती रहती है। मैंने आपको बताया कि भारत बहुत बड़ा लोकतांत्रिक देश है और लोकतांत्रिक देशों के हिसाब से यहाँ पर चुनाव हमेशा होते रहते हैं। अभी मार्च में पांच राज्यों में चुनाव हुए हैं और माना जा रहा है कि आगामी नवंबर में उत्तर प्रदेश में निकाय चुनाव तो होने, होने ही है, साथ ही साथ गुजरात में चुनाव होने हैं विधानसभा के, हिमाचल प्रदेश में चुनाव होने हैं और उम्मीद की जा सकती है कि हाल में ही चर्चा का विषय रहे, जिस तरह से वहाँ पर लगातार सरगर्मियाँ बनी रहती हैं और हमेशा चर्चा बना रहता है जम्मू और कश्मीर, तो माना जाता है कि जम्मू और कश्मीर में भी आगामी नवंबर दिसंबर में चुनाव हो सकते हैं। हालांकि दो राज्यों में चुनाव तो निश्चित है, जहाँ पर गुजरात और मैं हिमाचल प्रदेश की बात कर रहा हूँ, पर साथ ही साथ यहाँ पर उत्तर प्रदेश में निकाय चुनाव होने हैं, वो भी बहुत बड़ा चुनाव है, क्योंकि निकाय चुनाव उत्तर प्रदेश में इसी बड़ा है क्योंकि उत्तर प्रदेश बहुत बड़ा राज्य है और आबादी के हिसाब से मैंने आपको बता चुका हूँ कि आबादी के हिसाब से विश्व का छठवां सबसे बड़ा देश बन सकता है। तो राज्यसभा चुनाव बहुत महत्वपूर्ण है और, और राज्यसभा चुनाव के माध्यम से किस तरह की यहाँ पर समीकरण बनाए जाते हैं, किस तरह से पार्टियां लोगों को उतारती हैं, किस तरह से यहाँ पर व्यवस्थाएं की जाती हैं, किस तरह से जान जनता की बात यहाँ रखी जाएगी और साथ ही साथ यहाँ पर महत्वपूर्ण ये भी है कि किस तरह समीकरण बनाए जाते हैं, क्योंकि आज ऐसा समीकरण बनाएगा उत्तर प्रदेश की मैं बात कर रहा हूँ, कपिल सिब्बल जो कांग्रेस के नेता थे, सोलह मई को कांग्रेस छोड़ दी थी और वो सपा के माध्यम से वहां पर जा रहे हैं। जावेद अली खान की बात चल रही है, डिम्पल यादव का कल नामांकन हो सकता है या नहीं हो सकता, ये तो फिलहाल समाजवादी पार्टी के माध्यम से ही मालूम पड़ेगा, कल का दिन ही बताएगा कि कल किसका नामांकन होता है। और साथ ही साथ भारतीय जनता पार्टी की सात सीटों पर किस तरह किस तरह के लोग नामांकन करेंगे, कौन नामांकन करेंगे, क्योंकि गहमा गहमी का माहौल जारी है। साथ ही साथ रस्साकसी का माहौल ऐसी जारी है कि यहाँ पर केंद्रीय नेतृत्व के साथ सभी लोग चर्चा में है कि किसको यहाँ पर राज्यसभा सांसद बनाया जाए छह साल के लिए। और साथ ही साथ यहाँ पर यह विकल्प भी रखना है कि जो दस सीटों के चुनाव के बाद जो कि बिल्कुल निर्विरोध हो जाना है, और पर जो एक सीट अब बचेगी ग्यारहवीं सीट, उस पर बीजेपी और समाजवादी पार्टी क्या रणनीति रहेगी, ये भी महत्वपूर्ण मुद्दा है। और साथ ही साथ जो अन्य, मैंने बात कहा, जो अन्य राज्य हैं, जो अन्य चौदह राज्य हैं, उनकी सीटों पर किस तरह से यहाँ पर खींचतान होगी, क्योंकि आवश्यक है, क्योंकि उनकी छियालीस सीटों पर किस तरह से खींचतान होगी, कैसे लोग राज्यसभा सांसद बैठाए जाएंगे, किस तरह से समीकरण बनेंगे, किस तरह से आरोप प्रत्यारोप के दौर भी रहेंगे और कुछ जो मामले हैं, कुछ ऐसी चर्चाएं हैं वो भी सामने आएंगी कि जिनकी उम्मीद नहीं की जा सकती उनको भी राज्यसभा सांसद बना के भेजा जाए। खैर देश है, राजनीतिक सह, सह जो गहमा गहमी है वो जारी है और यहाँ पर राजनीतिक गहमा गहमी इसी जारी है क्योंकि लगातार जनता को अपने माध्यम से बताया जाता है कि हम क्या कुछ बेहतर कर रहे हैं। और देश में जो राजनीतिक माहौल है, कहीं ज्ञानवापी के माध्यम से, कभी तेजो महालय के माध्यम से, कभी कुतुब मीनार के माध्यम से, कभी श्री कृष्ण जन्मभूमि और ईदगाह के माध्यम से गर्म होता रहता है। पर वहीं दूसरी तरफ यहाँ पर राज्यसभा सांसद का चुनाव होने वाला है और सत्तावन सीटों चुनाव होगा, आगामी 10 जून को चुनाव होगा और स्पष्ट हो जाएगा कि सत्तावन सीटों पर कौन-कौन से महानुभाव और माननीय राज्यसभा सांसद के रूप में संसद में पहुंचेंगे, राज्यसभा संसद में पहुंचेंगे और उस सदन, उस, उस उच्च सदन में पहुंच के जनता के मुद्दे उठाएंगे और जनता के सरोकारों की बात करेंगे। और आने वाले समय में कौन-कौन से बिल पास होंगे उस पर राज्यसभा सांसदों की भूमिका भी बहुत महत्वपूर्ण रहती है और निश्चित रूप से जिसके सांसद ज़्यादा होते हैं उसको लाभ मिलता है और उसके लाभ के माध्यम से लाभ हो सकता है कि वो लाभ का मुद्दा जनता का भी हो, वो बिल जनता के पक्ष में लाया जाए और जनता भी उस ऋण, उस बिल के माध्यम से, उस कानून के माध्यम से अपने आप को गौरवान्वित महसूस करे। तो आज की चर्चा में इतना ही, मुझे अनुमति, नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।